तो हमारा अगला शब्द है ACTION. ACTION यानी कार्यवाही या हरकत। चलिए अब इसका इस्तेमाल करके भी देखते हैं। The police should take action. Police को कार्यवाही करनी चाहिए। कभी हम किसी चीज़ की कंप्लेन करें तो हम चाहते हैं कि हमारी कंप्लेन बेकार ना जाए, है ना? हम चाहते हैं कि उस पर कोई ACTION हो, उस पर कोई कार्यवाही हो, है ना? तो इस सेंटेंस में ACTION का मतलब कार्यवाही ही है, ठीक है? एक और सेंटेंस में इस्तेमाल करके देख लेते हैं। His actions were not appropriate. उसकी हरकतें उचित नहीं थी। यहाँ पर ACTION मतलब कार्यवाही नहीं है। यहाँ पर क्या मतलब है? उसकी हरकतें। His actions were not appropriate मतलब उचित नहीं थी। अप्रोप्रिएट का क्या अर्थ होता है? उचित। तो यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं? His actions were not appropriate, उसकी हरकतें उचित नहीं थी। ठीक है?